ंलमस्कार दोस्तो स्वागत है आप सभी का कशनासफ फार्मिंग यूटिफ चैनल पे दोस्तो आज के वीडियो में आप कुरबानी वाले बक्रे देखोगे और ये सभी बक्रे सेल के लुपलप्ट दे दोस्तों यह बक्रे डाइमा गोट फार्म करेल के हैं और इस गोट फार्म के जो ओनर है उनका नाम है बंटी भाई दोस्तों जैसे की वीडियो में आप जित्ते ये बक्रे देख रहो इन सभी बक्रों का बोडी वेट लगबक 40 केजी से लेके 80 केजी तक की ये बक्रे हैं और ये भी फार्म पे खड़े जानवर है तो जिस भी भाई को ईत के लिए बक्रे चाहिए और वो भी सिरोई नसल के बक बक्रे दो दात से लेके 6 दात में हैं और ज्यादा तर इनमें जो बक्रे हैं वो सभी खसी बक्रे हैं और कुछ अंडूल बक्रे भी है तो आपको जिस तरह के बक्रे चाहिए सभी केटेगरी के बक्रे इसमें मिल जाएंगे अगर आपको 40 किलो का बक्रा चाहिए तो 40 किलो क मिल जाएगा पचास का चे तो पचास और साहाट किलो का भी चाहिए तो ये भी मिल जाएगा और अगर आपको इस से हेवी बकरा अगर असी केजी का चाहिए तो भी आपको यहाँ पे इन बकरों के लोड में मिल जाएगा अब बात करते हैं इनकी प्राइस क्या है तो इनकी जो प्राइस है वो है सारे 300 रुपे पर केजी ये कोई final प्राइस नहीं है अगर आप ज़्यादा quantity में लेते हो तो ये प्राइस भी कम हो सकती है और अगर आपको बिजनस करना है जिसे अभी इत का लगबग एक महिना बचा हुआ है और इसी बीच में अगर आप ये जानवर खरित के अपने पास 10-20 दिन रखके इसको अगर आप किसी और को बेशते हो तो इस तरह का बिजनस भी आप कर सकते हो क्योंकि अगर आप ज्यादा क्वांटिटी में लेते हो तो ये प्राइस कम कर सकते हैं दोस्तों ये बंटी भाई ओल इंडिया सप्लायर है अगर आप ये बकरे की फोटो और वीडियो भी अगर मंगवाना चाहते हो तो जो नंबर आप स्क्रीन पर देख रहो यही नंबर इनका वाट्सप वाला नंबर भी है तो आप इनके नंबर पर मेसेज पोचा के इन बकरों की फोटो और वीडियो भी मंगवा सकते हो और अगर आपको लगता है कि ये वीडियो फेक है तो आप इनके जो नंबर पर वाट्सप वीडियो कोलिंग करके भी ये बकरों को देख देख सकते हो दोस्तों अब बात करते हैं कि यह फार्म कहां है तो यह गोड फार्म राजस्तान के पुश्कर के कडल नामक एक गाउं में है और इनका वीडियो पहले भी मैं तुका हूं और यह भी टोटल सहाट नग बक रहे हैं जल्दी इनके पास सव नग वाले भी एक आप मेरे वोट्सअप नंबर पर आपके बकरों की वीडियो और फोटो आप पहुचाईए और अच्छी क्वालिटी में पहुचाईए बकरे को पूरा दिखाईए ताकि मैं उस वीडियो को अगर डालूं तो मुझे आसानी रहे दोस्तों वीडियो कैसा लगा आप जरूर कमेंट करके बताईए धन्यवाद दोस्तों